तो सबसे पहले तो आप ये वीडियो को देखो।
पचहत्तर दिन का चैलेंज, हिम्मत है तो करके दिखाओ। ये चैलेंज का एक रूल है, अगर एक दिन भी मिस हो गया तो फिर से स्टार्ट करना होगा।
तो इस तरीके की फ़ोटो टॉकिंग वाली वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा वायरल चल रही है। काफ़ी सारे क्रिएटर ऐसी वीडियो बना के इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब शॉर्ट्स पे अपलोड कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा अपने पेज को ग्रो कर रहे हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप ये वीडियो को बना सकते हो। ओनली कुछ स्टेप्स को आपको फॉलो करना है और आपकी वीडियो रेडी हो जाएगी। तो चलो चलते हैं यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पे और सिखाता हूँ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस। तो वीडियो को बनाने के लिए आपको तीन स्टेप्स कंप्लीट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले स्टेप्स होगी हमारी फ़ोटो को जनरेट करना एआई की मदद से। उसके बाद में सेकंड हम वॉइस ओवर करेंगे, वो भी हम एआई की मदद से करेंगे। और लास्ट में हम क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड दोनों को मर्ज करके हम वीडियो को कंप्लीट कर देंगे। ओके, तो सिंपली आपको करना क्या, आपको आना है क्रोम ब्राउज़र पे। ब्राउज़र में आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है जेन क्राफ्ट एआई। उसके बाद यहाँ पे आपको पहले नंबर की website पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करना और इसको डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर देना। इससे क्या होगा, आपके कुछ इस तरीके से आपका इंटरफेस दिख जाएगा। उसके बाद ऊपर आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करके आप साइन इन कर लेना। तो यहाँ पे मैं चलो साइन इन कर लेता हूँ। साइन इन करने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको लिख देना है जो भी आपको इमेज बनानी है वो यहाँ पे आप लिख देना। जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ a handsome man with beard, यहाँ पे मैंने लिख दिया। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आप स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हो। आपको थ्री डी में, कार्टून में, जिस भी टाइप से बनाना है यहाँ पे आप स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हो। पर यहाँ पे मैं सिलेक्ट नहीं करता हूँ, ओनली जनरेट पे क्लिक कर देता हूँ। जनरेट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपकी जो इमेज है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। आप यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हो, जो भी आपके माइंड में आ रहा है वो आप टाइप कर देना और यहाँ पे बना के दे देगा आपको। और यहाँ पे मैं आपको सेकंड तरीका ही बताऊंगा कि अगर आपको ऐसे आइडिया नहीं आते हैं माइंड में तो आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो। उसका प्रोसेस मैं आपको इसके बाद बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसने जनरेट कर दिया है। अब आपको जो भी पसंद आता है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लो। तो यहाँ पे मैं सेकंड वाले को डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोटो पे वाटरमार्क दिखेगा, तो इसको आपको हटाना कैसे है, तो यहाँ पे आप गूगल पे आना और सर्च कर लेना रिमूव वाटरमार्क फ्रॉम इमेज, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी website दिख जाएगी। तो आपको इसी से भी क्लिक कर देना और यहाँ पे आप क्या करना, अपलोड इमेज पे क्लिक करना और यहाँ पे ये रही वो इमेज, इसको मैं डन पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे हमारा जो इमेज का वाटरमार्क है वो हट जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इमेज का जो वाटरमार्क है वो हट चुका है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको डाउनलोड इमेज पे क्लिक कर देंगे तो हमारा जो इमेज है वो डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको कोई आइडिया नहीं आते हैं इमेज के तो आप कैसे उसको डाउनलोड करोगे। तो सिंपली आप यहाँ पे गूगल पे आना और यहाँ पे आप लिख देना ए आई मिड जर्नी।
ओल्ड मैन फ़ोटो, या फिर आप कुछ भी लिख सकते हो, यंग मैन, या फिर आपको लड़की का चाहिए तो आप गर्ल लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैं जैसे लिख रहा हूँ A I Midjourney old man photo, तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको इमेज वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारी इमेजेस मिल जाएगी। जो भी आपको पसंद आती है वो आप डाउनलोड कर लेना और डाउनलोड करने के बाद आप डायरेक्ट उसको यूज कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे आपको वॉइस को जनरेट करना है, तो यहाँ पे मैं आपको एआई की मदद से वॉइस को जनरेट कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपली आप क्या करना, आप ये वाली website पे आ जाना, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो डायरेक्ट आप इस वाली website पे आ जाओगे। तो उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आप ये वाली website पे आने के बाद यहाँ पे आपको हिंदी वाला ऑप्शन दिखेगा, तो आप हिंदी पे टाइप कर देना। हिंदी पे टाइप करने के बाद ये जो लिखा रहा है इसको तो आप पहले हटा देना और उसके बाद यहाँ पे आप खुद टाइप कर लेना, हिंदी में टाइप करना। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही टाइप करके रख रखा है, तो यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको वॉइस सिलेक्ट कर सकते हो आप, जो भी आप चाहो वो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं जो वॉइस है वही रहने देता हूँ। और उसके बाद आपको करना है, यहाँ पे आपको प्ले करके देख लेना है कि आपकी जो वॉइस है वो सही आई है। तो यहाँ पे मैं प्ले करके बता देता हूँ आपको।
ये वीडियो को जल्दी सेव कर लो क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप मेरी तरह AI photo talking video कैसे बना सकते हो।
वॉइस एकदम सही है, तो आपको सिंपली करना क्या है, आपको डाउनलोड वाला आइकन आपको दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना और इसको आप डाउनलोड कर लेना। अब ये डाउनलोड हो चुकी है। अब हमारा इमेज भी जनरेट हो चुकी है और यहाँ पे हमारा जो वॉइस है वो भी जनरेट हो चुका है। अब सिंपली हम चलते हैं एक website पे जिस पे हम क्या करेंगे, फ़ोटो को बुलवाएंगे। तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है गूगल पे आके D I D A I, ये आप सर्च कर लेना। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो आप क्या करना, ये फर्स्ट नंबर की website है, इस पर क्लिक करना, तो आप रीडायरेक्ट हो जाओगे यहाँ पे। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा, देखो थ्री डॉट का आपको ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ पे आपको फ्री ट्रायल लिखा रहा है, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपके कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, क्रिएट वीडियो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, तो सिंपली आप यहाँ इधर की साइड देखो, यहाँ पे आप लिख सकते हो जो भी आपको लिखना है, मतलब जो आप स्क्रिप्ट लिखना चाहते हो तो आप स्क्रिप्ट लिख के भी यहाँ पे बुलवा सकते हो इमेज को। और अगर आपके पास ऑडियो है पहले से ही तो आप ऑडियो को यहाँ पे डायरेक्ट अपलोड करो, आपकी जो वीडियो है वो पूरी रेडी है करके दे देगा। तो सिंपली हम करेंगे क्या, यहाँ पे हम एड पे क्लिक करते हैं, हमको यहाँ पे कस्टम चाहिए हमारा खुद का, तो हम एड पे क्लिक करेंगे। एड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करने की बोलेगा, तो यहाँ पे मैं पहले गूगल से साइन इन कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे मैंने साइन इन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम वापस क्रिएट वीडियो पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऐड पे आपको क्लिक करना है और ऐड पे क्लिक करने के बाद ये वाली इमेज हमने जनरेट करी थी, इसको हम ले लेते हैं और डन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आप स्क्रिप्ट लिख सकते हो आपके अकॉर्डिंग अगर आपको लिखनी है तो, या फिर आप अपलोड कर सकते हो डायरेक्ट। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑडियो का, स्क्रिप्ट के इधर की साइड आपको दिखेगा, तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक कर देना। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अपलोड ऑडियो का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो आप, आप अपलोड ऑडियो पे क्लिक करना और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके जो भी डाउनलोड हुई है वो हमने अभी डाउनलोड करी थी, उसको यहाँ पे आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैं ऑडियो पे आ जाता हूँ। तो ये रही वो ऑडियो, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद ये ऑडियो इंपोर्ट हो चुकी है इसके अंदर और हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं। उसके बाद ऑडियो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है। अब सिंपली आपको करना क्या है, ऊपर आपको जनरेट वीडियो का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना और आपकी जो वीडियो है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं जनरेट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी जो वीडियो है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं इसको प्ले करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो वीडियो पूरी बन चुकी है। अब सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको डाउनलोड वाले आइकन पे क्लिक करना है और इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं आपको गैलरी में आके बता देता हूँ कि वीडियो कैसी है।
ये वीडियो को जल्दी सेव कर लो, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप मेरी तरह AI photo talking video कैसे बना सकते हो।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो वीडियो पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको कोई से भी Video Editing में आ जाना है ऐप के अंदर। तो यहाँ पे मैं वी एन ऐप का यूज कर लेता हूँ और वी एन ऐप के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको उस फोटो को इंपोर्ट कर लेना है। तो मैं न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ और जो वीडियो अभी बनी है उसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट करने के बाद ऊपर आपको ओरिजिनल पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको nine is to sixteen ratio select कर लेना है। और उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑटोमेटिक सेट हो चुका है नाइन is sixteen ratio में। अब आपको यहाँ पे बस इस वीडियो को लास्ट में वाटरमार्क को डिलीट कर देना है और यहाँ पे आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं इसको एक्सपोर्ट कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप ये वीडियो को बना सकते हो। मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया कि कैसे आपको यहाँ पे वीडियो को बनाना है, कैसे आपको फ़ोटो को जनरेट करना है, ऑडियो का भी आपको मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलो मिलते हैं अपन अब नेक्स्ट वीडियो में।